बीदे कुछ दिदों में पंजाब की पूरी सियासा थी पलज गई है। विडियो संदेश जारी किया है। विडियो जारी कर उन्होंने कहा है कि वा हक और सच की लड़ाई आखरी दंग पर लड़ते रहेंगे। सिद्दू ने अपने राजणितिक सफर की बात करटे हुए कहा कि मैंने 17 साल का राजणितिक सफर एक मकसद से किया था जो लोगों की पहतरी था। सिद्दूगा कहना है कि वा आपने मुद्दों से संच्छोता नहीं कर सकते हैं, हग और सच की लड़ाई को भाह लड़ते रहेंगे। प्यारे पज़ापीद, 17 साल दा राजणितिक सफर एक मकसद दिनाल की पहारा। पंजाब दे लोकान दे जिन्दगी दो बेतर करना तो मेक अडिफरेंस और मुद्द्धिया दी राजणिति दे उते एक स्टैंड लेके खड़ना है। एही मेरा तर्मसी, एही मेरा फर्सी, मेरी, आज़ी तक किसे नाल कोई मिजी किर नहीं रही है। जिए लड़ाई लढ़िया है मेरी लड़ाई मुठ्या दिया है और reported आ भाः थी यह और यह अजयनगी दिनार पंजाब यह बख पूरण निए में हक्स मिलड़ाई लड़ारे दिए 16 ぇमाने फून nes सिद्धू का कहना है कि वो नेतिकता हो सचाई के साथ खड़े हुए है और इससे समझोता नहीं कर सकते लेकिन आज कल मुद्दों के साथ समझोता हो रहा है आज मैं देख रहा हूँ कि जिन्होंने पहले बादल को क्लीन चिट दी थी उन्हें आज एहमियाद दी जा रही है सुद्धू बोले कि मैं पंजाब के लोगों के लिए कोई भी गुर्बानी दे सकता हूँ लेकिन अपने सिद्धान दों पर लड़ूगा जिन्हों बेतर करन देगी लड़ाई लड़न देले ते साध्रान दे लड़ाई लड़न दे सिर्मत थे किसे भी चीज दी कुर्बानी मैं दौंगा लेकिन सिद्धान ते खड़ूगा इदे लेही मेंनों कोई सोचन दी लोग नहीं है दागी लीड़ना ते दागी अफसरादा सिस्टम ता पन्यासी कि दोवारा उननों दे आके ओही सिस्टम खड़ानी किता जासा मैं दा विरोद करना नंबर दो मामा दियां कुखा नोलन वाले सब तो वड़ा मुटा जड़ जिना लोका ने वड़े अफसरादा दायतों ने बांदे होए उना लोका नूं प्रोटेक्शन दिती सुरक्षा कबच पाए जिनाने मामा दियां कुखा रोड़तियां जिना पहले दाभी बनाये जासे कि मैं यह ते अडू ते लडू जांदया साब कुछ जांग उसूलों पे आँ चाहे तो टकराना ज़रूरी और जिन्दा वो तो जिन्दा नजर आना ज़रू है कि नवजोट सिंग सिध्धू ने बीते दिन ही प्रदेश अधेक्श का पर छोड़ा था बाना जा रहा है कि पंचाब सरगार में कुछ मंत्रियों के न्यूक्ति को लेकर आज हुकर पद से स्टीफा दे दिया आइनस रिपोर्ट